Good morning friends, welcome to my channel Examtricky. मैं शिव गुरु आपसे बात करूंगा उनाता शिक्षक भर्ती में। दोस्तों उनाता शिक्षक भर्ती में जो ब्रेकिंग न्यूज़ निकल के आ रही है वह यह जो है तीन से छः के बीच जारी होंगे नियुक्ति पत्र और साथ ही साथ अंतिम दिन तक एक लाख छत्तीस हज़ार से अधिक आवेदन। दोस्तों मैंने आपको पहले ही बताया था कि एक लाख छत्तीस हज़ार के अप्रॉक्स में ही आवेदन रहेंगे। और साथ ही साथ देख लीजिए हाईकोर्ट में चार सवालों को लेकर जवाब दाखिल किया सरकार ने। दोस्तों अड़सठ हज़ार पाँच सौ के जो अभ्यर्थी हैं इनसे मैं विनम्र निवेदन करता हूं और मैं इससे पहले भी काफ़ी बार इनसे यह कह चुका हूं कि आप लोग अपनी अपनी एक सीट उनहत्तर हज़ार वाले अभ्यर्थियों को दें, जिससे कि आप लोग तो एक से डेढ़ साल से नौकरी कर रहे हैं और दोस्तों उनहत्तर हज़ार वालों को अभी तक जॉब नहीं मिली है। तो आप लोग कोशिश करें कि उनहत्तर हज़ार वालों को सीट एक अपनी अपनी दे, क्योंकि आप लोगों की संख्या चौदह से पंद्रह हज़ार के अप्रॉक्स में है। दोस्तों आप लोग कोशिश करें कि अपनी एक एक सीट उनहत्तर हज़ार वालों को दे। आप लोगों का जो जिला आवंटन था वो मानते हैं गलत हुआ था, मगर जो ये गलत जिला आवंटन आपका कभी ना कभी आप लोग अपने ज़िले में पहुंच जाएंगे। लेकिन जिन अभ्यर्थियों को अभी तक जॉब नहीं मिली, अभी तक नौकरी नहीं मिली, उन अभ्यर्थियों को सोचें और उन अभ्यर्थियों को सोचकर अपनी अपनी एक सीट जो है उनहत्तर हज़ार वाले अभ्यर्थियों को देख और आगे की प्रक्रिया में भाग ना लें। दोस्तों इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद में दोस्तों बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहे। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। देखते हैं तीन से छः भी जो जून है आपके भी उसके बीच में नियुक्ति पत्र जारी होंगे उसके लिए क्या है, और जो आपके आवेदन है वह एक लाख छत्तीस हज़ार के करीब में हो चुके हैं। तो इसमें पूरी खबर जानते हैं। बेसिक शिक्षा परिषद में उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक की भर्ती में एक लाख छत्तीस हज़ार तीन सौ इकसठ आवेदन हो चुके हैं और साथ ही साथ अंतिम दिन बृहस्पतिवार जो था आपकी वो देर रात तक आवेदन जमा करते रहे। और बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव विजय शंकर मिश्रा ने बताया कि इकतीस मई तक आवेदन पत्रों की जांच के बाद ऑनलाइन प्रोसेसिंग कर सूची वेबसाइट पर अपलोड की जाएगी। और साथ ही साथ तीन से छः जून के बीच जो आपकी काउंसलिंग होगा उसमें आपको नियुक्त पत्र दिए जाएंगे। और परीक्षा में एक लाख छः हज़ार साठ अभ्यर्थी उत्तीर्ण हुए थे। इसके बीच जो आपका सुनवाई थी वह तीस तारीख को लगाई गई है। अब देखते हैं इस, इसमें क्या होता है। ये जो सुनवाई आपकी तीस तारीख को होगी यह काफ़ी अहम रहेगी। अब देखते हैं। इस बीच इलाहाबाद हाईकोर्ट ने परीक्षा में जो गलत प्रश्न हुए थे उस पर याचिकाओं को कल दाखिल किया था और साथ ही साथ देख लीजिए उनतीस मई को यह पेश करने के लिए दोबारा फिर से निर्देश दिए गए हैं और मामले की सुनवाई तीस मई तक जो होगी उसकी सुनवाई तीस मई को होगी। यह आदेश न्यायमूर्ति प्रकाश पांड्या ने दर्ज, दर्जनों याचिकाओं की सुनवाई करते हुए कहा, कोर्ट ने जानना चाहा है कि उत्तर कुंजी जारी करने से पहले अभ्यर्थियों की आपत्ति पर समुचित विचार किया गया था या नहीं। दोस्तों अहम बात है ये। और साथ साथ देखते हैं, हाईकोर्ट में सरकार ने चार सवालों के जवाब दाखिल किए। इसमें क्या है, भर्ती मामले में चार विवादित प्रश्नों को लेकर के जो राज्य सरकार समेत <clears throat> दो विपक्ष हाईकोर्ट ने की खंडपीठ जो लखनऊ थी उसमें बृहस्पतिवार को जवाबी हलफनामा पेश किया। इसे रिकॉर्ड पर लेने के निर्देश देकर कोर्ट की जो याचिकाएं अधिवक्ता उसमें प्रत्युत्तर 30 मई तक दाखिल करने के लिए कहा गया। और ये जो 30 मई आपकी होगी काफ़ी अहम रहेगी, जो कल है, कल की आपकी जो सुनवाई होगी काफ़ी अहम रहेगी। इसमें न्यायमूर्ति आलोक माथुर ने कहा ने यह आदेश ऋषभ मिश्रा व दो अन्य अभ्यर्थियों की याचिका पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सुनवाई के बाद दिया। तीन अभ्यर्थियों ने हाईकोर्ट में याचिका दाखिल कर चार सवालों के विवादित उत्तरों के माध्यम से विशेषज्ञों की समिति पर का मूल्यांकन पुनर्मूल्यांकन करने के लिए कहा। सरकार से कहा गया कि आप विशेषज्ञों की समिति बैठा लिए और पुनर्मूल्यांकन कीजिए। साथ ही अंतिम राहत के तौर पर चयन प्रक्रिया पर रोक लगाने की गुजारिश की गई थी, मगर इस गुजारिश को दोस्तों खारिज कर दिया गया था, यह भी आप सबको पता होगा। याचिकाओं में अधिवक्ता अमित सिंह भदौरिया के मुताबिक 8 मई को उत्तर कुंजी के चार अभ्यर्थियों की जो आपत्ति थी इस पर इस संबंध में अभ्यर्थियों ने अधिकारियों के समक्ष भी अपना पक्ष रखा, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई दोस्तों, इसीलिए हाईकोर्ट की शरण लेनी पड़ी। आगे देखते हैं, आर्थिक पिछड़ों को आरक्षण देने के देने पर तीन सप्ताह में जवाब तलब। दोस्तों आर्थिक पिछड़े को आरक्षण देने में जो तीन सप्ताह में जवाब तलब, इसमें देखते हैं क्या हुआ है। हाईकोर्ट ने भर्ती में आर्थिक पिछड़े वर्ग को आरक्षण देने का जो लाभ नहीं दिए जाने पर दाखिल की गई याचिकाएं। दोस्तों कोर्ट में के मामले में विचाराधीन मानते हुए कि सरकार के तीन सप्ताह में जवाब दाखिल करने के लिए कहा गया है। शिवम पांडे व अन्य की याचिकाओं पर न्यायमूर्ति प्रकाश पांड्या की सुनवाई कर रहे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जो अधिवक्ता समिति ने उनाहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती के लिए मांगे जा रहे ऑनलाइन आवेदन के रूप में पिछड़े वर्ग को आरक्षण दिए जाने का कोई प्रावधान नहीं है, जबकि आर्थिक आरक्षण 13 अगस्त 2019 से लागू हो चुका है। शासनादेश ने स्पष्ट किया है कि आर्थिक रूप से पिछड़े लोगों को सभी सरकारी नौकरी की सीधी भर्ती में 10% आरक्षण दिया जाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।